राम राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय छः Aatma Sanyama Yogo का श्लोक तैयालीस संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित सीखेंगे। पहला चरण त और त्र, दोनों अक्षर पूरे, दोनों में अ मिक्स करेंगे। तत्र, त पे अनुस्वार आधा मतम, बु मात्रा के अंदर आधा द है और ध से धनुष पूरा, बु के साथ आधा द बुद्ध और ध पर ई की मात्रा धी, बुद्धि। स पे बिंदी शब्द के स्टार्टिंग ऑफ अक्षर पर है तो आपने क्या बोला इसको, संयोग। शब्द पूरा आने के बाद ग पे अनुस्वार आधा म, संयोगम। पहला चरण फिर से, तत्र तम बुद्धि संयोगम। दूसरा चरण लभ, दोनों अक्षर पूरी, दोनों में अ मिक्स करेंगे। लभते, प पे औ की मात्रा पौ, आधा र जो है व के ऊपर है उसको पौ के साथ पढ़ेंगे पौर, और व में अ मिक्स करना है पौर्व, ठीक है, पौर्व देही, क के साथ आधा म कम, पौर्व देही कम। सेकंड चरण फिर से, लभते पौर्वदेहिकम। ही की मात्रा को खींचना नहीं है, देही कम ऐसे नहीं, देही कम। पहला और दूसरा चरण साथ में, तत्र तं बुद्धि संयोगम लभते पौर्वदेहिकम। तीसरा चरण यत, दोनों अक्षर पूरे, दोनों में अ मिक्स करना है, यतते, च में अ मिक्स करना है च, ततो में त में अ मिक्स करना है त तो, भू की मात्रा बड़ी लंबा खींचना है और य में अ मिक्स करना है भूय, य में अ की मात्रा है तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, भूयः। तीसरा चरण फिर से, यतते च ततो भूयः। चौथा चरण देखते हैं, स अक्षर के शब्द के पहले वाले अक्षर पर है तो सन आधा न पढ़ेंगे, सन से, और फिर जो लिखा हुआ है उसका मतलब क्या हुआ, द से, द जो है वो आधा है, सी के साथ आधा द पढ़ेंगे सिद्ध, संसिद्ध, और ध से धनुष पूरा, उस पर मात्रा क्या लग जाएगी औ की। जैसे अपन ने पहले चरण में बुद्धि शब्द में किया था, वहाँ ध में ई की मात्रा लगी थी, वैसे यहाँ पर ध में औ की मात्रा लगेगी। तो संसिद्धौ कुरु, दोनों मात्रा छोटी, लंबा नहीं खींचना, कुरु, न के साथ आधा न नन, और द न दोनों अक्षर में अ मिक्स करेंगे, नन द न। चौथा चरण फिर से, संसिद्धौ कुरु नंदन। तीसरा और चौथा चरण साथ में, यतते च ततो भूयः।
संसिद्धौ कुरु नंदन। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, तत्र तं बुद्धि संयोगं लभते पौर्वदेहिकं यतते च ततो भूयः संसिद्धौ कुरु नंदन। एक बार फिर से, तत्र तं बुद्धि संयोगं लभते पौर्वदेहिकं यतते च ततो भूयः संसिद्धौ कुरु नंदन। श्लोक का अर्थ देखते हैं। इससे पिछले श्लोक में हमने सुना था कि भगवान अर्जुन के प्रश्न के अनुसार जो योग भ्रष्ट है उसकी गति का वर्णन कर रहे हैं। भगवान ने बताया कि जिसने सम, आ, समय रहते हुए, मतलब मनुष्य जन्म का शरीर रहते हुए ही जिसने यह निश्चय कर लिया कि उसे परमात्मा की प्राप्ति करनी है, उसका संसार के भोगों की तरफ ध्यान नहीं था, लेकिन फिर भी अंत समय में अपने साधन से च्युत हो जाने के कारण मन में किसी भोग सामग्री का चिंतन होने से उस योग भ्रष्ट को अपने अंत समय के चिंतन के अनुसार स्वर्गलोक में जाना पड़ता है और वहाँ पर बहुत समय तक रहकर पुनः श्री मानव के घर में जन्म लेता है। यह हमने श्लोक नंबर इकतालीस में देखा। पिछले श्लोक बयालीस में भगवान ने अपनी तरफ से ही वैराग्यवान योग भ्रष्ट की गति का वर्णन किया था। वैराग्यवान योग भ्रष्ट वह है जिसने मनुष्य शरीर रहते हुए इन संसार के सभी भोगों से वैराग्य ले लिया था, मतलब उसका इस संसार के सुख भोग में किसी भी प्रकार का कोई ज्ञान नहीं था, उनको संग्रह करने का, भोग संग्रह को भोगने का ऐसा भाव नहीं था, लेकिन फिर भी किसी परिस्थिति, किसी समय के कारण अंत समय में वह साधन से च्युत हो गया था, तो उसे अंत समय के केवल च्युत होने के कारण स्वर्गलोक में नहीं जाना पड़ता, क्योंकि उसका विषय भोग की तरफ कोई ध्यान था ही नहीं, इसलिए उसे स्वर्गलोक में नहीं जाना पड़ता। उसका डायरेक्ट जन्म कहाँ होता है? उस वैराग्यवान योग भ्रष्ट का जन्म ज्ञानवान योगियों के कुल में होता है। अब वहाँ पर जन्म लेने के बाद में उस वैराग्यवान योग भ्रष्ट के साथ में क्या होता है उसको भगवान आज के श्लोक में बता रहे हैं। तत्र यानी वहाँ पर, किसके वहाँ पर? जो अभी बताया था कि वैराग्यवान योग भ्रष्ट तत्वज्ञ योगियों के यहाँ जन्म लेते हैं, ज्ञानवान के यहाँ जन्म लेते हैं, वहाँ पर तम उसको बुद्धि संयोगम, बुद्धि संयोगम यानी जो साधन संपत्ति उसने पिछले जन्म में कमाई थी, जब वो वै-, योग भ्रष्ट हुआ था ना, वैराग्यवान योग भ्रष्ट, उस समय के लिए साधन संपत्ति के बारे में बात कर रहे हैं। लभते प्राप्त हो जाती है, पौर्वदेहिकम पहले मनुष्य जन्म की, यतते, यतते च, तो यतते यानी यत्न करता है, च यानी और, ततो तत यानी उससे, भूयः यानी फिर से, संसिद्धौ साधन की सिद्धि के विषय में, कुरुनंदन हे कुरुनंदन, कुरुवंश के होने के कारण भगवान अर्जुन को इस नाम से संबोधित कर रहे हैं। पूरा अर्थ क्या निकला? हे कुरुनंदन, वहाँ पर उसको, वहाँ पर ये चीज़ आपको क्लियर कर दी है कि तत्वज्ञ योगियों के लिए जहाँ जिस घर में उसका जन्म हो रहा है उसके लिए कहा गया है, तो वहाँ पर उसको पहले मनुष्य जन्म की साधन संपत्ति अनायास ही प्राप्त हो जाती है और फिर उससे साधन की सिद्धि के विषय में वह पुनः यत्न करता है। तो एक चीज़ क्या बताई यहाँ पर कि वहाँ पर मतलब कि जो तत्वज्ञ योगियों के कुल में वह जन्म लेता है, वहाँ पर उसे उसके पहले मनुष्य जन्म की साधन संपत्ति मिल जाती है। तभी तो यहाँ पर क्या शब्द प्रयुक्त हुआ है, बुद्धि संयोगम। और पौर्वदेहिकम, इसका मतलब क्या हो गया कि उसे एक मनुष्य शरीर से वापस जो तत्वज्ञ योगियों के कुल में जन्म ले रहा है उस बीच में स्वर्ग में नहीं जाना पड़ता, नहीं तो यहाँ पर पौर्वदेहिकम शब्द प्रयुक्त नहीं किया जाता। पौर्वदेहिकम का मतलब ये हो गया है कि इसमें बीच में किसी दूसरे शरीर का कोई व्यवधान नहीं है। तो ये दो शब्दों से ये चीज़ क्लियर हो गई कि बीच में उसको दूसरे शरीर को धारण नहीं करना पड़ता, और बुद्धि संयोगम यानी जो उसने पहले साधन संपत्ति को कमाया था वो साधन संपत्ति उसे वहाँ पर पुनः अनायास ही मिल जाती है। अब जब वो तत्वज्ञ योगियों के कुल में जन्म ले रहा है तो वहाँ पर भी सब तत्व को जानने वाले हैं, ज्ञानवान हैं, तो उसकी साधन संपत्ति को और अधिक दिशा मिल जाती है और फिर वह और तत्परता से यत्न करना प्रारंभ कर देता है। यही चीज़ तीसरे और चौथे चरण में भगवान ने बोली कि उस साधन की सिद्धि के विषय में, क्योंकि जो चीज़ वहाँ उसकी बाकी रह गई थी उस सिद्धि के विषय में वह पुनः यत्न करता है। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।